मलेशे पाम ओल बोर्ड ने गुरुवार को अक्तूबर की अपनी रिपोर्ट जारी कर दी है इससे पहले बुद्वार को अमेरिकी क्रिशी विभाग की रिपोर्ट जारी होई थी इन दोनों रिपोर्ट के असर से दुनिया के खादय तेल बजारों में बड़ा असर देखा जा सकता है लिहाजा आप बुद्वार और गुरुवार को खादय तेल की कीमतों में गिरावट देखने को मिली है मिलेशिया पाम ओयल बोर्ड की रिपोर्ट के अनुसार अक्तूबर में मिलेशिया पाम तेल का उत्पादन 2.44 फीसद बढ़कर 1.81 मिलियन टन के पार पहुंच गया है रिपोर्ट के अनुसार अक्तूबर में देश के अन्डिंग स्टोग में भी करीब पोने 4 फीसद की भड़ोतरी हो रही है अन्डिंग स्टोग 2.403 मिलियन टन तक पहुंच रहा है मलेशय में पाम तेल का बड़ा स्टोक दुनिया भर के खाद्य तेल के बजारों को परभावित करेगा इससे पहले चीन में सोयाबीन के आयात में कमी से भी बुधवार को खाद्य तेल बजारों में गिरावट देखने को मिली थी दरसल इस सब्ता के शुरुवात में ही विदेशी खाद्य तेल बजारों में मंदी देखी गई थी चीन में करोना प्रतिपंजारी रहने से खाद्य तेल बजारों में हलकी कमजोरी बनी हुई है खाद्य तेलों के मामले में चीन दुनिया का सबसे बड़ा आया तक देश है चीन की डिमांड में एक एक भारी कमी आने से सी बोट में कमजोरी देखी गई और इसलिए उसकी डिमांड का असर मार्किट पर पढ़ना सभाविक है इस दबाव की वज़े से मत्य परदेश की इंदोर की मंडियों में भी खाद्य तेल बजारों में किरावट देखने को मिल रही है प्यूरर रिपोर्ट मार्किट आइम स्टीव